हेलो दोस्तों, मैं हूं प्रांशु, सभी का स्वागत करता हूं CryptoVel के बिल्कुल फ्रेश वीडियो के अंदर। तो यहाँ पे बात करते हैं bitcoin के बारे में एंड अभी तो थोड़ा सा बोरिंग ही चल रहा है bitcoin के अंदर, आप देख सकते हैं। बड़े स्केल पे देखा जाए तो जो असेंडिंग ट्रायंगल हम लोग अभी एक्सपेक्ट कर रहे हैं उसके अंदर ही मार्केट कहीं ना कहीं घूम रहा है। लेकिन अगर आप थोड़े से छोटे स्केल पे आने की कोशिश करते हैं तो कल जैसे मैंने आपको बताया था कि ये वाला जो एक लेवल है हमारे पास 49,500 600 के आसपास का, ये बहुत ज़्यादा क्रूशियल है, क्योंकि अगर bitcoin इसको ब्रेक नहीं करता है तो bitcoin कहीं ना कहीं दोबारा से नीचे रिट्रेसमेंट करेगा। लेकिन अभी के लिए bitcoin के पास 47,800 पे एक अच्छा सपोर्ट है, तो यहाँ से जो भी रिजेक्शन हमें देखने को मिलता है वो कहीं ना कहीं यहाँ पे एक सपोर्ट की तरह एक्ट कर सकता है। और अगर आप एक शॉर्ट टर्म लॉन्ग के ट्रेड को फॉलो करना चाहते हैं तो जब तक मार्केट इस येलो लाइन के ऊपर टिका रहेगा, या फिर आप कह सकते हैं कि लगभग 47,800 के ऊपर टिका रहता है, तो मार्केट को आप यहाँ से मूव करता हुआ देख पाएंगे और ऊपर के टारगेट में आप 52,000 एंड 55,000 तक के दो टारगेट लेके यहाँ पे चल सकते हैं। बट इतना ध्यान रखें कि अगर यहाँ से रिजेक्शन होता है और वापस से कोई भी प्राइस इसके अंदर आ जाता है लाइन के नीचे की तरफ, देन वो रिजेक्शन को और ज़्यादा पुश कर सकता है और मार्केट कहीं ना कहीं स्टिल बेयरिश हो सकता है, क्योंकि अभी भी हम लोग बुल की तरफ यहाँ पे प्रॉपरली शिफ्ट नहीं हुए bitcoin के अंदर। यहीं पे अगर आप ई एम ए रिबन के अकॉर्डिंग देखने की कोशिश करते हैं तो आप इस चीज़ को क्लियर देख पाएंगे। प्राइस ऊपर गया लेकिन अभी तक रिबन सारे क्रॉस नहीं हुए, जो कि हम लोगों के लिए इसेंशियल है। एंड आरएसआई में भी आपको नीचे कहीं ना कहीं डाइवर्जेंस देखने को मिले हैं। इसके साथ ही अगर हम लोग यहाँ पे मैकडी को भी यूज़ कर लेते हैं, जो कि हम लोगों के पास ऑलमोस्ट लगा हुआ रहता है, तो आप देख पाएंगे कि यहाँ पर भी बाइंग प्रेशर कहीं ना कहीं थोड़ा सा डिक्लाइन होता हुआ इस पॉइंट पर हमें देखने को मिल रहा है। हालांकि डेली में हम इस चीज़ से इग्नोर नहीं कर सकते कि डेली में हमारे पास एक फॉलिंग वेज है और उसका ब्रेकआउट हमें हो सकता है कि नज़दीक में देखने को मिले। ये वाला तो एक फॉलिंग वेज है ही है, साथ ही साथ जो कल मैंने आपको बड़ा वाला फॉलिंग वेज बताया था वो भी है। तो अगर आप शॉर्ट टर्म में देख रहे हैं तो आप इस पर फोकस करिए, अगर आप थोड़ा लॉन्ग टर्म में देख रहे हैं तो उसके ब्रेक होने का वेट यहाँ पे आप कर सकते हैं। वॉल्यूम डिक्लाइन हो रहा है, आरएसआई ऊपर आ गया, थोड़ा सा नीचे करेक्शन लेता है, तो अराउंड 40% हमें एक अच्छा सपोर्ट देखने के लिए मिल जाएगा। एंड मैकडी के अंदर आ, कह सकते हैं कि अब थोड़ा वॉल्यूम्स आना स्टार्ट हुआ है, तो होप है इस जगह पे कि मार्केट कहीं ना कहीं रिकवरी यहाँ से कर लेगा। थोड़े टाइम में हमें हो सकता है मार्केट 55,000 तक आता हुआ इस पोजीशन पे यहाँ पे मिले। बाकी जो चीज़ें हैं जो भी क्लियरिटी है वो आई थिंक अब नेक्स्ट मंथ तक ही जाएंगी, क्योंकि अब इस मंथ में तो कुछ ही दिन से यहाँ पे बाकी रह गए, एक आध हफ्ते के आसपास का टाइम है, और एक आध हफ्ते में अगर बहुत ज़्यादा मेजर मोमेंटम में शिफ्ट नहीं होता है देन हम कह सकते हैं कि bitcoin स्टिल जनवरी के मिड तक फिर थोड़ा सा जो मोमेंटम है वो यहाँ पे देना स्टार्ट करेगा। बाकी अगर आप भी इसी तरह डिटेल में यहाँ पे सीखना चाहते हैं एनालिसिस को कि कैसे आप यहाँ पे एनालिसिस कर सकते हैं, कैसे एंट्री एग्जिट पॉइंट को फाइंड कर सकते हैं, प्रॉपर मनी मैनेजमेंट कर सकते हैं, तो आप यहाँ पे ज्वाइन कर सकते हैं मेरे इस टेक्निकल एनालिसिस कोर्स के अंदर, जहाँ पे कि हम इन सभी चीज़ों के बारे में बात करते हैं। केवल क्रिप्टो नहीं बल्कि फॉरेक्स, कमोडिटी, स्टॉक सभी के चार्ट को आप रीड करना भी यहाँ पे सीख सकते हैं। इस कोर्स की अधिक जानकारी के लिए आप डायरेक्टली मुझसे कॉन्टैक्ट कर सकते हैं।
मेरी इस email ID pixel snapshot at Gmail dot com के ऊपर, या फिर आप डायरेक्टली मुझसे कांटेक्ट कर सकते हैं मेरी इस Telegram ID at the rate CryptoVel के ऊपर। इन दोनों के अलावा मेरा कोई और एड्रेस यहाँ पे नहीं है। चलिए वापस आते हैं bitcoin के ऊपर। bitcoin में अगर हम लोग ई एम ए रिबन की यहाँ पे बात करें तो अभी भी रेजिस्टेंस यहाँ पे फुल ऑन लेवल पे है। अगर आप डेली में देखेंगे तो अभी करंट रेजिस्टेंस 49,500 पे एंड सेकंड रेजिस्टेंस आपको 53,200 पे यहाँ पे देखने को मिलने वाला है। तो कह सकते हैं कि जब तक मार्केट इसको इस हैवी कैंडल की तरह यहाँ पे ब्रेकआउट नहीं करता और कैंडल के साथ वॉल्यूम भी हमें रिक्वायर्ड है, तो तब तक आप bitcoin में अपर मोमेंटम शायद नहीं देख पाएंगे और कहीं ना कहीं जो करेक्शन का फेज़ है वो स्टिल वहीं पे आ, कह सकते हैं कि बना हुआ वहाँ पे रहने वाला है। उसी के साथ इंडिकेटर्स पे ऑलरेडी हम बात कर चुके हैं और अगर हम इसके साथ बात करते हैं इसके सी एम ई चार्ट के बारे में तो यहाँ पर भी एक हैवी रेजिस्टेंस है। इस वाली गैप को मैं भी रिमूव कर दूँ तो लगभग 51,300 से लेकर 53,000, वही जो मैंने आपको लेवल्स बताए वहाँ पे आपको अभी भी एक रेजिस्टेंस देखने को मिल रहा है। इसके साथ अगर बात करते हैं bitcoin की डोमिनेंस के बारे में तो डोमिनेंस के अंदर कोई खास चेंजेस नहीं हुए हैं। मार्केट अपने पिछले लेवल को भी अभी तक टेस्ट नहीं कर पाया है, वहीं की वहीं पे मोमेंटम ले रहा है। लेकिन गलती से भी जैसे मैंने आपको बताया कि अगर मार्केट 40% को ब्रेक कर देता है तो यहाँ पर आपको अल्ट सीजन तो देखने को मिल जाएगा, लेकिन bitcoin का करेक्शन स्टिल यहाँ पे ऑन रह सकता है। तो अभी हमें यहाँ पे थोड़ा सा वेट करना चाहिए, देखते हैं कि मार्केट इस फॉर्मेशन को कैसे फॉर्म करता है, क्योंकि अगर मार्केट इसको एज अ डिसेंडिंग ट्रायंगल की तरह फॉर्म करेगा तो कहीं ना कहीं मार्केट यहाँ से बाउंस करना चाहिए और इसका जो सेंटर पोर्शन है यहाँ से फिर इसको रिजेक्शन फेस करना चाहिए। तो ये एक पॉसिबिलिटी यहाँ पे बन सकती है। इसलिए मैं कहूँगा कि अगर 40% ब्रेक होता है तो आप alts की तरफ ज़्यादा ध्यान देना, जो कि bitcoin पेयर हो सकता है उसके साथ पहले टूटे लेकिन बाद में उनमें परफॉर्मेंस देखने को मिल जाएगी। लेकिन यहाँ से अगर कोई भी बाउंस आता है तो bitcoin के अंदर भी आपको शॉर्ट टर्म बाउंस मिलेगा, जहाँ पे हम 52,000 और 55,000 के दो टारगेट को लेके फिर चलने वाले हैं। इसके साथ बात करते हैं अल्ट कॉइन की डोमिनेंस के बारे में, तो ये डोमिनेंस थोड़ी सी अभी टिकी हुई है एंड जो हेड एंड शोल्डर बेसिकली यहाँ पे बन रहा था वो फेल हो चुका है, ये वाला अभी के तौर पे तो आप कह सकते हैं। बाकी अगर एक बार मार्केट आपको 16.58 को ब्रेक कर देता है तो इसलिए हम 17.5 तक के टारगेट को लेके यहाँ पे फिर चल पाएंगे। नेक्स्ट यहाँ पे हम लोग बात करते हैं इथेरियम के बारे में। इथेरियम में कोई खास चेंजेस अभी नहीं हुए हैं, जो आपको मैंने पहले भी बताया था हैवी रेजिस्टेंस जोन है हमारे पास 4000 से लेके 4400 तक, वो स्टिल यहाँ पे इंटैक्ट है, उसमें कोई भी चेंजेस नहीं हुए हैं। और अगर आप यहाँ पे 4 आवर के टाइम फ्रेम में आके देखने की कोशिश करते हैं तो एग्जैक्टली प्राइस वहीं से रिजेक्शन दे रहा है, जो लेवल हम लोगों ने देखा था, जिसमें आपको कल भी मैं ऑलमोस्ट चीज़ें बता चुका हूँ। तो यहाँ पे मैंने आपको बताया था कि आप चाहें तो यहाँ पर एक सिमेट्रिकल ट्रायंगल को फॉर्म कर सकते हैं इस तरीके का, जिसके अकॉर्डिंग तो मार्केट ने ब्रेक करने की कोशिश करी थी लेकिन वापस से उसके अंदर आ रहा है, तो आप इसको प्रॉपर तरीके से जज नहीं कर पाएंगे। लेकिन आप फिर भी यहाँ पे एक ट्रेंड लाइन को लगा सकते हैं ये वाली, और इस ट्रेंड लाइन जो कि लगभग 3800 के नीचे है, यानी इसका ब्रेकआउट होता है तो मार्केट और ज़्यादा स्टीप डिक्लाइंस फॉर्म यहाँ पे कर सकता है। तो अभी आपको थोड़ा सा बच के चलना चाहिए और जब तक मार्केट आपका फोर हंड्रेड के ऊपर नहीं आता तब तक आप लॉन्ग पोजीशन से थोड़ा मतलब जो आपको लंबी खोलनी है उनसे आप बच के यहाँ पे चल सकते हैं। इंडिकेटर वाइज देखें तो ये चेंजेस हैं। डेली में डेफिनेटली हमें एक अच्छा ब्रेकआउट कल देखने को मिला था, लेकिन आप कह सकते हैं कि वापस प्राइसेस नीचे आ रहे हैं और अगर इस बार फिर से वो इस लाइन के अंदर आ जाते हैं तो फिर हम लोग को दिक्कत यहाँ पे हो सकती है। यहाँ पे बात करी जाए मैकडी के अंदर बुलिश थोड़ा सा कंफर्मेशन आया हुआ है, तो अगर यहाँ पे हम लोगों को बहुत ज़्यादा ड्रॉप ना देखने को मिले और वापस प्राइस 3800 पे आके बाउंस कर लेता है तो आप इसको एक असेंडिंग ट्रायंगल की तरह देख पाएंगे। और जो करंट रेजिस्टेंस है वो 40,050 डॉलर के आसपास रहेगा। इसके ऊपर भी आता है तो हम फिर शॉर्ट टर्म के अंदर बुलिश हो सकते हैं अराउंड 4200 के लिए, नहीं तो फिर बाकी जो चीज़ें वो स्टिल वैसे चलने वाली और बियरिशनेस स्टिल कंटिन्यू यहाँ पे फिर रह सकती है। यहीं पे बात करते हैं इथेरियम के दूसरे चार्ट, जिसका मैंने आपको कल बताया था कि फॉलिंग वेज जैसा एक पैटर्न है। तो यहाँ पर अगर इस वाले पैटर्न के अकॉर्डिंग देखें तो यहाँ पे एक डिप आना चाहिए और इसके बाद अगर मार्केट मोमेंटम लेता है देन ये एक बेटर डील होगी, क्योंकि यहाँ पर अभी भी स्टिल हैवी रेजिस्टेंस है और जब इसका दो बार ये रेजिस्टेंस नहीं टूट पाया है तो यहाँ पर इसमें थोड़े से चांसेस कम हो सकते हैं। बट हम अंडर एस्टिमेट नहीं करेंगे किसी भी चीज़ को। अगर कोई ब्रेकआउट मिलता है तो उसको एकदम से क्लियरिटी से देखेंगे, नहीं मिलता है तो नीचे की तरफ जब भी प्राइस आएगा वहाँ से एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि मार्केट के अंदर कोई मोमेंटम हमें देखने को मिल जाए। नेक्स्ट हमें बात करते हैं हम लोग लाइट कॉइन के बारे में। एंड लाइट कॉइन में जो पहले हम लोगों ने चीज़ें देखी थी अभी भी वही है। जैसे कल भी मैंने आपको बताया था कि ये जो रेजिस्टेंस लेवल है 158 से 160 का, ये बहुत ज़्यादा हैवी है। जब तक ये क्लियर नहीं होता आपको कोई भी लॉन्ग पोजीशन में नहीं जाना चाहिए, आप शॉर्ट की पोजीशंस को डेफिनेटली देख सकते हैं। तो अभी फ़िलहाल में थोड़ा सा मार्केट गिरा तो यहाँ पे आप शॉर्ट तो नहीं करेंगे, लेकिन अगर मार्केट में थोड़े से और चेंजेस होते हैं आने वाले कल तक या फिर आज रात में, देन फिर आपको पता पड़ जाएगा यहाँ पे शॉर्ट करना चाहिए या फिर नहीं। और मार्केट अगर 160 डॉलर को ब्रेक करके ऊपर आ जाता है देन फिर आप लॉन्ग की पोजीशंस की तरफ फोकस कर सकते हैं। इसी के साथ यहाँ पे बात करते हैं लिंक के बारे में। तो लिंक में बेसिकली रैली हमें देखने को मिली है इस पॉइंट पे, लेकिन अभी भी रेजिस्टेंस 20.88 के आसपास हमें देखने को मिल रहा है, तो आपको थोड़ा कॉशियस रहना चाहिए जब तक ये लेवल ब्रेक यहाँ पे नहीं हो जाता। नेक्स्ट यहाँ पे बात करते हैं BNB के बारे में। BNB का अगर आप फोर आवर के हिसाब से देखें तो स्टिल रिजेक्शन है, थोड़े से लाइन को हम एडजस्ट करें तो, और जो लेवल मैं आपको बताया था 554 जिसके ऊपर BNB हमें चाहिए तभी हम लोग लॉन्ग पोजीशन ले पाएंगे। उसके बाद आप मिड टारगेट लेके चल सकते हैं 645 डॉलर के आसपास का। एंड अभी का बेस 500 डॉलर है, तो ये ब्रेक होता है तो आपको क्लियर कट शॉर्ट ही मिलने वाला है। नेक्स्ट हम बात करते हैं XRP के बारे में। फाइनली XRP में एक अच्छी न्यूज़ है, XRP इसको ब्रेक कर चुका है, तो अभी करंटली वापस अगर मार्केट पॉइंट नाइन के आसपास आके होल्ड करने की कोशिश करता है तो हम लोग एंट्रीज को फाइंड कर सकते हैं। एंड टारगेट वन से वन पॉइंट फोर डॉलर के आसपास यहाँ पे रहने वाला है। तो अगर आपने कल इसमें एंट्री ले ली होगी तो मे बी शायद आपने फाइव परसेंट का गेन बनाया होगा, लेकिन अगर नहीं लिए तो दोबारा प्राइसेस अगर नीचे आते हैं तो हम यहाँ पर बेनिफिट उठा सकते हैं। इतना ध्यान रखिएगा कि कोई भी प्राइजेस इसके नीचे आके क्लोज ना कर दें, और अगर वो क्लोज होंगे तो फिर वो ड्रॉप करने की सिचुएशन में क्रिएट हो सकते हैं। तो ये जो प्राइस का मोमेंटम है ये कोई बुलिश प्राइस नहीं है, जस्ट यहाँ पे एयर ड्रॉप की वजह से हमें इसके अंदर चीज़ें देखने को मिली हैं। लेकिन यहाँ पर अगर प्राइस सस्टेन करेगा देन वन डॉलर का टारगेट रखिए, नहीं करता है दोबारा अंदर आता है तो आप क्लियर कट आपको फिर शॉर्ट का टारगेट यहाँ पे मिलने वाला है। तो अगर आप XRP के अंदर हैं तो थोड़ा सा कॉशियस होकर इस टाइम पर आप यहाँ पे चल सकते हैं। नेक्स्ट यहाँ पे बात करते हैं हम लोग NEO के बारे में। NEO के अंदर भी थोड़ी सी रिकवरी आई है, सेंटर पॉइंट यहाँ पे ब्रेक हो गया है, तो अभी के हिसाब से हम कह सकते हैं कि जो सेंटर पॉइंट है वो NEO के अंदर एज अ सपोर्ट की तरह एक्ट करेगा। तो अगर मार्केट आपका 26.5 के आसपास रुकता है तो शॉर्ट टर्म में आप 28.5 तक के टारगेट लेके चल सकते हैं। बाकी एक्सआरपी वाला रूल इस पर भी अप्लाई होगा। अगर मार्केट नीचे आता है, इस तरह टकराता है तो नीचे गिरने के चांसेस बनेंगे। मार्केट यहाँ पे होल्ड करता है देन आप जो टारगेट है वो 28.5 को लेके फिर ईजिली यहाँ पे चल पाएंगे। नेक्स्ट हम लोग यहाँ पे बात करते हैं डॉट कॉइन के बारे में। एंड डॉट में आप देखेंगे तो रियली बहुत अच्छी तरीके से मोमेंटम ले रही है, 14% लगभग डॉट ने ऊपर की तरफ दिया है। लेकिन ये जो लेवल है ये अभी भी एक रेजिस्टेंस की तरह एक्ट कर रहा है, जो मैं आपको पहले भी बता चुका हूँ। तो डॉट जब तक इस पूरे लेवल को क्लियर नहीं कर लेता हम लॉन्ग की पोजीशंस में नहीं जाएंगे, क्योंकि जितना भी ये लॉन्ग पोजीशन है ये कहीं ना कहीं ट्रैप की तरह वर्क करेगा और यहाँ से अगर कोई भी रिजेक्शन फेस होता है तो वापस से डॉट को एक रिजेक्शन फेस करने को मिलने वाला है। तो जो भी bitcoin की स्थिति होगी या इथेरियम की होगी उसके अकॉर्डिंग ही इनको प्लान करा जाएगा। हाँ, अगर डॉट इस साइकिल को तोड़ता है देन फिर एक बात अलग हो सकती है, लेकिन अभी भी मैं ये कहूँगा कि रेजिस्टेंस जब तक यहाँ पे फॉर्म हो रहा है तब तक हमें ट्रेड लॉन्ग का नहीं लेना है, थोड़ा सा वेट करके ले लेंगे, भले हम एक या दो डॉलर महंगा ले लेंगे, लेकिन एक कंफर्मेशन चाहिए ताकि मार्केट हमें एक प्रॉपर तरीके से वहाँ पे चीज़ें प्रोवाइड करवा सके। नेक्स्ट यहाँ पे बात करते हैं हम लोग डॉट के बाद आई थिंक bitcoin कैश के बारे में। तो bitcoin कैश भी अपने रेजिस्टेंस पे पहुंच चुका है। जो लाइन थी उसको तो इसने रिस्पेक्ट नहीं करा, लेकिन स्टिल रेजिस्टेंस प्राइसेस यहाँ पे आए हैं, जिसका आपको कल ही मैंने बता दिया था कि मार्केट को फोर फोर फाइव डॉलर को ब्रेक करना एसेंशियल है, नहीं करता है तो मार्केट स्टिल डाउनवर्ड में रह सकता है। और अभी भी जो डिसेंडिंग फॉर्मेशन है इसके अकॉर्डिंग ही मैं थोड़ा सा देखूंगा कि मार्केट अगर इसके नीचे आता है तो हम बेयरिश रहेंगे, इसको ब्रेक कर पाता है तो हम बुलिश हो सकते हैं फिर शॉर्ट टर्म टारगेट में फोर सेवेंटी थ्री या फिर फाइव हंड्रेड डॉलर तक। नेक्स्ट पे बात करते हैं सोल के बारे में। सोल की प्राइसेस में भी इंक्रीमेंट हमें देखने को मिला है, लेकिन यहाँ पर एक और चीज़ आपको बता दूं कि शोल्डर, हेड और शोल्डर का फॉर्मेशन बन सकता है, यानी कि एक हेड एंड शोल्डर का। फिलहाल में चार्ट थोड़े से हौच-पौच हो रहे हैं तो इसको रिमूव कर देते हैं। यहाँ पर आप एक चीज़ क्लियरली ऑब्जर्व कर सकते हैं कि फिलहाल में जो मार्केट का लेवल है वही है ये वाला, यानी कि पूरी तरीके से रेजिस्टेंस जोन है। अगर यहाँ पे सोल इसको क्लियर कर लेता है देन फिर आप 206 और 230 डॉलर तक के टारगेट लेके चल सकते हैं। लेकिन सोल अगर इसको क्लियर नहीं कर पाता है और अपनी बेस लाइन को ब्रेक कर देता है किसी भी केस में, देन आप शॉर्ट कर सकते हैं फिर 145 डॉलर तक। तो चार्ट को सिंपल रखिएगा ताकि आपको भी यहाँ पे एक्सप्लेनेशन में सही रहे और जितना ज़्यादा आप सिंपली काम करेंगे उतना जल्दी आप अपने टारगेट को अचीव भी यहाँ पे कर पाएंगे। इसके साथ बात करते हैं हम लोग लास्ट ADA के बारे में। एंड ADA फाइनली ऊपर की तरफ अभी ब्रेकआउट हमें करता हुआ मिल गया है, तो जो लेवल था वो हमारा ब्रीच हो चुका है। इसको आप कह सकते हैं कि मैं थोड़ा सा डिलीट कर देता हूँ। तो मैं इस वाले पे अभी फोकस करूँगा जहाँ पे कि मार्केट इसको अप साइड में जा रहा है, क्योंकि डाउन साइड में इसका सपोर्ट अभी ब्रेक नहीं हुआ है। और मार्केट दोबारा से अगर हमें 1.3 के आसपास मिलेगा देन हम बाय करने का सोचेंगे। पंप के अंदर हमें नहीं घुसना है, जो भी डंप आता है लगभग 5% का वहाँ पे हम एंट्री ले सकते हैं। स्टॉप लॉस को क्लोजली रखेंगे 1.2 के आसपास ताकि मार्केट यहाँ से मोमेंटम लेता है तो हम 14% यानी कि 1.5 तक के टारगेट को अचीव करता हुआ देख सकें। तो शॉर्ट टर्म में अगर ADA में आपको एक्सआरपी ऐसी रैली मिलती है तो ये लेवल्स होंगे जिनके ऊपर आपको फोकस यहाँ पे रखना चाहिए। तो ये तो दोस्तों सारे के सारे कॉइन जिसको कि हमने कवर करा है। आप अपने चार्ट पे जाके सारे मार्क यहाँ पे लगा सकते हैं, जिससे कि आपको भी पता रहे कि कौन से टोकन में आपको कौन से लेवल्स पे एंट्रीज या एग्जिट्स यहाँ पे प्लान आउट करना है। तो अब चलते हैं सीधे अपने IDO के ऊपर। आज का दोस्तों जो सबसे पहला IDO है वो यहाँ पे आ रहा है सी डी फाइव की तरफ से, और सी डी फाइव पे आपको डिफरेंट डिफरेंट आइडियोज़ देखने को मिल जाते हैं जो कंटिन्यूस यहाँ पे चल रहे हैं। आज का जो आइडियो है वो है Universal island, और अगर आप इनकी वेबसाइट देखें तो आपको बहुत अच्छी देखने को मिलेगी। कहीं ना कहीं आपको एक मल्टीप्लेयर गेम देखने को मिल जाता है, लेकिन ये जो गेम है ये बेसिकली आप एंड्रॉइड डिवाइस और आईओएस डिवाइस पे ही खेल सकते हैं। तो Universal island इसका नाम है, जहाँ पे कि आपको गेम मिलेगा। इसका आइडियो तीन जगह हो रहा है, रॉबस्टन, सी डी फाइव और मून स्टार। तो सी डी फाइव पे मैंने आपको हमेशा वीडियो में जैसे बताया उसी तरह आपको एंट्री लेना है। आपको अपने वॉलेट को कनेक्ट करना होता है यहाँ पर, जो कि binance के स्मार्ट चेन पे होगा, मेटामास्क या कुछ भी। तो अगर आप कोई भी चेन पे हैं तो आप उस चेन को यहाँ पे binance स्मार्ट चेन पे ले आइए। कैसे इंटीग्रेट करते हैं इसके लिए एक सेपरेट वीडियो बना रखा है। और binance स्मार्ट चेन में आप यहाँ पे BUSD token जो कि binance का खुद का स्टेबल कॉइन है उससे पार्टिसिपेट कर सकते हैं। हालांकि अभी इन्फॉर्मेशन नहीं आई है, लेकिन बाईस घंटे बाद इसका जैसे ही आ, कह सकते हैं पब्लिक सेल जो है वो स्टार्ट होगा, यहाँ पे सारी इन्फॉर्मेशन आपको देखने को मिल जाएगी। और इतना जरूर ध्यान रखें कि अगर आप सी डी फाइव पे पार्टिसिपेट करना चाहते हैं तो सी डी फाइव पे पार्टिसिपेट करने के लिए आपको टोकन होल्ड करने पड़ते हैं, जो कि एक टायर सिस्टम के अंदर चलते हैं, जहाँ पे कि टायर वन में वन पॉइंट टू परसेंट का पूल का वेटेज होगा जो कि लॉटरी बेस है, लेकिन टायर टू से आपको गारंटी एलोकेशन मिलेगा और हर पूल का अपना अपना अलग वेटेज होने वाला है। तो अगर आप इस इमेज के अंदर देखेंगे तो आपको अलग अलग टायर्स यहाँ पे मिलेंगे, जहाँ पे कि अगर आप टायर वन में जाना चाहते हैं तो टू फिफ्टी आपको एस वन टोकन होल्ड करने होंगे, टायर टू में वन के, टायर थ्री में टू पॉइंट फाइव के, और इसी तरीके से टायर अगर आप नाइन तक जाते हैं तो आपको वन लाख टोकन को होल्ड यहाँ पे करना होगा ताकि आप इसके आईडीओस में पार्टिसिपेट यहाँ पे कर सकते हैं। बाकी जो हम लोगों को यहाँ पे देखने को मिल जाता है Universal island, ये आपको पता है कि एक एक्शन ऑनलाइन शूटर गेम है। आप इसको पी टू पी और मल्टीपल तरीके से यहाँ पे खेल सकते हैं। वन इस टू वन के ऑनलाइन शूटिंग्स होंगे। एंड्रॉइड और आईओएस भी अवेलेबल होने वाला है, जिसका ट्रेलर भी आपको देखने को मिल जाएगा। यहाँ पे वही सारी चीज़ें, एन एफ टी मिलेंगी आपको, डिटेल मैप्स मिलेंगे, साईफाई गेम में रिवॉर्ड्स आपको मिलने वाले हैं, और इसी के साथ आपको एक ट्रेजर का एयर ड्रॉप भी मिलेगा। तो जब आप गेम खेलेंगे तो आपको यहाँ पर कुछ ना कुछ एयर ड्रॉप्स देखने को मिलेंगे और ये एयर ड्रॉप आपके फॉर्चून के वर्थ के होने वाले हैं। तो अगर आप लक्की होते हैं गेम में तो डेफिनेटली एयर ड्रॉप्स को भी विन यहाँ पे करेंगे। इसी के साथ इनकी बहुत सारी एन एफ टी हैं जो कि थ्री डी एन एफ टीज़ होंगी इस तरीके की, जो आप यहाँ पे देख पाएंगे। और ये पहला ऐसा गेम है जो आपको थ्री डी एन एफ टी के फीचर्स भी यहाँ पे प्रोवाइड कराता है। और इसी के साथ आप इसका रोड मैप देख सकते हैं, टीम के बारे में इंफॉर्मेशन ले सकते हैं, सारे एडवाइजर्स को जान सकते हैं। और पार्टनरशिप में अगर हम लोग बात करें तो बड़े-बड़े ब्रांड्स ने ऑलरेडी यहाँ पे पार्टनरशिप कर रखी है, यानी कि एक तरीके से इन्वेस्टमेंट करा है, जहाँ पे कि आप बहुत सारों को तो ऑलरेडी जानते होंगे अपने इसके अंदर। तो सी डी फाइव में इन्वेस्टमेंट करना ईजी है। सी डी फाइव में अगर आपको इन्वेस्टमेंट करना है तो टोकन होल्ड करने होते हैं, जिसका क्राइटेरिया मैं आपको ऑलरेडी यहाँ पे बता चुका हूँ। और ये क्राइटेरिया आपको सी डी फाइव के मेन पेज पे भी मिल जाएगा टायर सिस्टम करके। तो यहाँ पे आप जैसे ही लर्न मोर पे क्लिक करेंगे आप सीधे इस वेबसाइट के ऊपर रीडायरेक्ट यहाँ पे हो जाएंगे। और यहाँ पर इसकी जो कह सकते हैं कि हम लोगों को जो IDO है वो चालू होने वाला है बाईस घंटे के अंदर। तो अगर आपके पास टोकन होल्ड है और आप जाना चाहते हैं तो आप इस प्रोजेक्ट को स्टडी कर सकते हैं और उसके बाद सी डी फाइव के अंदर यहाँ पे जा सकते हैं। तो चलिए दोस्तों आते हैं सबसे पहले अपनी न्यूज़ के ऊपर। तो आज की सबसे पहले जो न्यूज़ आ रही है वो बेसिकली आ रही है एल साल्वाडोर की तरफ से। और आप सभी को पता है ट्वेंटी वन सेंचुरी चल रही है, ट्वेंटी वन यहाँ पे कल डे था और ट्वेंटी वन हम कह सकते हैं कि ईयर हमें देखने को मिल रहा है। तो इसी खुशी में बेसिकली एल साल्वाडोर ने ट्वेंटी वन BTC ट्यूसडे को यहाँ पे बाय करे थे, जिसकी cost approx one million dollar के आसपास यहाँ पे होती है। और यही इनके जो प्रेसिडेंट है उन्होंने भी यहाँ पे वही बताया twenty one day, twenty one year and twenty first century हमें यहाँ पे देखने को मिल जाती है। अगली दोस्तों यहाँ पे खबर आ रही है बेसिकली जैक डॉर्सी की तरफ से, और इनका कहना है कि जो वेब थ्री पॉइंट ज़ीरो है जिसकी हम सभी लोग बात कर रहे हैं वो बेसिकली आप उसको ओन नहीं करते और कहीं ना कहीं जो सेंट्रलाइजेशन है वो ही उसको ओन करता है। और ये बात सच भी है क्योंकि अभी वेब थ्री पॉइंट ज़ीरो इतना ज़्यादा वेब थ्री पॉइंट ज़ीरो में कन्वर्ट नहीं हुआ है कि हम उसको डिसेंट्रलाइज तौर पर यहाँ पे कह पाएँ। हालांकि हम कहते हैं कि वेब थ्री पॉइंट ज़ीरो डिसेंट्रलाइज टेक्नोलॉजी है, बट कहीं ना कहीं जो वीसीज हैं, जो एल पीज हैं, वो उसको कलेक्ट करते हैं और आपकी के वाई सी और इन सारी चीज़ों को यहाँ पे लेते हैं। तो इनका कहना भी वही पड़ रहा है सारी चीज़ों के अंदर। और एलोन मस्क का भी कहना है कि क्या किसी ने वेब थ्री पॉइंट ज़ीरो को यहाँ पे फाइंड करा है, बट इतना हमें पता है कि आने वाले टाइम के अंदर वेब थ्री पॉइंट ज़ीरो प्रॉपर तरीके से डिसेंट्रलाइज होगा और रेगुलेशंस की अगर मान नहीं पड़ती है तो ये टेक्नोलॉजी फूलेगी फलेगी नहीं तो फिर इश्यूज क्रिएट हो सकते हैं। अगली दोस्तों खबर की बात करें तो ये बेसिकली आ रही है टेरा नेम सर्विस की तरफ से। इसका वीडियो मैं ऑलरेडी बना चुका था एक महीना पहले और इतना ज़्यादा नहीं पता था, मुझे लगा था शायद एक साल का टाइम लगेगा, लेकिन टेरा नेम सर्विस ने बेसिकली अपना खुद का जो टोकन है टी एन एस टोकन वो यहाँ पे लॉन्च कर दिया है आज की डेट के अंदर। अब बहुत सारे दोस्तों का सवाल होगा कि क्या ये हमें एयर ड्रॉप में मिलेगा, तो इसी में अगर आप थोड़ा डिटेल में जाएंगे तो आपको समझ आएगा। इन्होंने यहाँ पे बोला कि हमने इथेरियम नेम सर्विस जिनका ऑलरेडी एयर ड्रॉप हुआ था उन्हीं के जैसा सारा काम करा, वेब थ्री पॉइंट डोमेन के अंदर हम यहाँ पे आ चुके हैं। और अगर आप थोड़ा सा नीचे की तरफ आते हैं तो आपको टोकनॉमिक्स में समझ आएगा कि हंड्रेड मिलियन टोकन की सप्लाई, तो डेफिनेटली कहूँगा कि प्रोजेक्ट अच्छा होने वाला है। और लूना के प्लेटफॉर्म पे तो आपको समझ ही जाना चाहिए कि लूना की परफॉर्मेंस तगड़ी यहाँ पे चल रही है। इसी के साथ अगर बात करते हैं एयर ड्रॉप के बारे में, जिसका सभी लोग इंतजार कर रहे होंगे, तो यहाँ पर इन्होंने सेकंड पैराग्राफ में बताया हुआ है कि एयर ड्रॉप के लिए 25% जो टोकन है बेसिकली वहाँ पे रखने वाले हैं और इसका जो अनाउंसमेंट है वो तेईस दिसंबर को ट्वेल्व पी एम यू टी C यानी कि इंडिया टाइम के अकॉर्डिंग शाम को साढ़े पाँच बजे यहाँ पे होने वाला है। मैं थोड़ा सा इसको छोटा कर देता हूँ, मे बी शायद आपको ये दिख नहीं रहा हो तो अब आपको क्लियरली दिख जाएगा। तो तेईस दिसंबर को शाम को साढ़े पाँच बजे इंडिया टाइम के अकॉर्डिंग अनाउंसमेंट होगा। जो भी अनाउंसमेंट है वो आपको मेरे टेलीग्राम चैनल पे मिल जाएगी, वॉइस नोट, टेक्स्ट फॉर्मेट जैसा भी होगा वहाँ पे आप ज्वाइन कर लीजिए। और अगर हम लोगों को ये एयर ड्रॉप मिलता है, एयर ड्रॉप उनको मिलेगा जिनको मैंने पूरी प्रोसेस बताई थी कि कैसे इसमें पार्टिसिपेट करना है। एक डोमेन खरीदना था एंड अराउंड अराउंड ट्वेंटी डॉलर का चार्जेस उसमें लगा था। बस अब ये देखना है कि एक महीने में जो हमने पहले लिया था वो हम एलिजिबल होते हैं कि नहीं, और अगर हो जाते हैं तो वेल एंड गुड, कितना एयर ड्रॉप मिलता है, ये सारी चीज़ें ही हमें कल यहाँ पे क्लियर हो पाएंगी। तो इसके ऊपर बिल्कुल फोकस करेगा, देखिएगा कि क्या चीज़ें होती हैं। अब अगर आप ट्रांजेक्शन करने का सोचे तो अब कोई फ़ायदा नहीं है करके, तो आप बिल्कुल मत करना, वरना आपका पैसा वेस्ट ही होगा और कुछ भी यहाँ पे नहीं होने वाला है। अगले दोस्तों पे बात करते हैं एक और हम लोग IDO के बारे में, जो कि बेसिकली आ रहा है यहाँ पे सोलेनियम के ऊपर। और ये जो IDO है ये है Galaxy वॉर का, जो कि आपको डीफाई और एनएफटी स्पेस का क्लासिकल मल्टी चेन गेम देखने को यहाँ पे मिल जाता है। तो बेसिकली इसकी वाइट लिस्ट यहाँ पे अभी तेईस कह सकते हैं तेईस मिनट बाद यहाँ पे स्टार्ट होने वाली है। तो अगर आप इसके अंदर पार्टिसिपेट करना चाहते हैं तो यहाँ पर बेसिकली आपको आना होगा सोलिनियम की वेबसाइट के ऊपर और यहाँ पे आप स्टेक स्लिम पे जब क्लिक करेंगे अलग टायर्स आपको देखने को मिलते हैं, जहाँ पे कि आप टायर वन से लेकर अलग अलग टायर्स के अंदर पार्टिसिपेशन यहाँ पे कर सकते हैं, जिसकी ऑलरेडी इन्फॉर्मेशन मैंने यहाँ पे दे दी है। थोड़ी सी वेबसाइट इस टाइम पर लैग यहाँ पे कर रही है, तो आप इस चीज़ को भी ऑब्जर्व कर सकते हैं। लेकिन अगर आपके पास वन थाउजेंड स्लिम है, हंड्रेड स्लिम है, तो आप अलग अलग लेवल पर पार्टिसिपेट यहाँ पे कर पाएंगे। बाकी इसकी सेल स्टार्ट होगी सत्ताईस दिसंबर को और डिस्ट्रीब्यूशन अभी बताया नहीं है तो वो अभी अनाउंस होने वाला है। और यहाँ पे आपको एक बहुत ही अच्छा गेम देखने को मिल जाता है जिसमें कि इसका सेल रेट है zero point zero three U S D C. तो जब आप सोलेनियम के ऊपर आते हैं किसी भी IDO में पार्टिसिपेट करने, तो कनेक्ट वॉलेट पर क्लिक करने के बाद आपको फैंटम, सॉलिड इन तरीके के वॉलेट्स मिलेंगे जो कि सोल चेन के वॉलेट हैं। आप इन वॉलेट से यहाँ पे पार्टिसिपेट कर सकते हैं और आपके पास USDC token होना चाहिए ताकि आप इस वाली सेल्स के अंदर पार्टिसिपेट कर पाएँ। और यहाँ पर आप देख सकते हैं वाइट लिस्ट स्टार्ट होने में ये कुछ घंटों के अंदर, तो आप उसका भी यहाँ पे फ़ायदा उठा पाएंगे और सारी चीज़ों को यहाँ पे देख सकते हैं। बाकी प्रोजेक्ट की सारी इन्फॉर्मेशन आपको इसी पेज पे मिल जाती है, इनकी टीम क्या है, इनका रोड मैप क्या है, कौन कौन से क्वार्टर्स में क्या करने वाले हैं, कौन कौन से इनके पास बैकर्स हैं और इनके टोकनॉमिक्स किस तरीके से यहाँ पर आपको देखने को मिलने वाला है। तो आप जाके इसको एक बार चेकआउट कर सकते हैं और इसी वेबसाइट पर आपको इनकी डायरेक्टली वेबसाइट भी देखने को मिल जाएगी। तो आप जैसे ही इसके ऊपर क्लिक करते हैं यहाँ पे आप सीधे पहुंच जाएंगे गैलेक्टिक वॉर की वेबसाइट के ऊपर, जहाँ पे आप सारी की सारी इन्फॉर्मेशन देख सकते हैं और यहाँ पे आप देख पाएंगे कि किस तरीके से आपको जो गेम है उसकी डेवलपमेंट और बाकी सारी चीज़ें देखने को मिलने वाली हैं। तो सोलेनियम पे पार्टिसिपेट करना ईजी है, बस आपको आना है और यहाँ पे आके आपको स्टेक करने हैं स्लिम्स टोकन और अगर आपके स्लिम टोकन स्टेक है तो आप डेफिनेटली वाइट लिस्ट में यहाँ पे जा सकते हैं और वाइट लिस्ट होने के बाद जिसका भी नाम लॉटरी में निकलता है वो लोग यहाँ पे सेल के अंदर पार्टिसिपेट भी यहाँ पे करने वाले हैं। तो चलिए दोस्तों आते हैं अपनी आज की आखिरी न्यूज़ की तरफ। और ये दोस्तों आ रही है बेसिकली bitmex एक्सचेंज की तरफ से, जिसको कि हम बहुत पहले यूज़ करा करते थे, 2014 से मार्केट के अंदर है और अब जाके ये अपना खुद का एक टोकन लेके आए जो कि है BMEX, जिसका airdrop यहाँ पे हो रहा है। लेकिन airdrop के लिए कुछ सर्टेन कंडीशन है, तो अगर आप इस टोकन को लेना चाहते हो तो लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा bitmex की, जहाँ से जाके आप अपना नया अकाउंट यहाँ पे क्रिएट कर सकते हैं। और यहाँ पे अकाउंट क्रिएट किया अगर आप अपनी KYC की प्रोसेस को कंप्लीट करते हैं तो यहाँ पे आपको पाँच bitmex के टोकन मिलेंगे यानी BMEX token और दस डॉलर के टेटर यहाँ पे कॉइन जो है USDT वो आपको मिलने वाला है। इसी के साथ बात करें तो इन्होंने कहा है कि जितना भी airdrop और सारी चीज़ें होंगी वो बेसिकली हम फरवरी में सबको इशू कर देंगे, यानी कि अगर आप आज अपना अकाउंट बना रहे हैं तो फरवरी में आपको सारी चीज़ देखने को मिल जाएंगी। और BMEX की जो एक्सचेंज की रेफर लिस्ट है वो बेसिकली आपको देखने को मिलती है, तो पंद्रह टोकन अगर आप किसी को रेफर करते हो और तीन जने अगर उसमें से अपना अकाउंट क्रिएट करके KYC कर लेते हैं तो आपको यहाँ पे टोकन्स मिलेंगे और जो आपके रेफरल्स होंगे उनको पंद्रह टोकन यहाँ पे देखने को मिलने वाले हैं। तो अगर आप मेरी आईडी से जा रहे हो करते हो तो आपको पंद्रह टोकन यहाँ पे देखने के लिए मिल जाएंगे। बाकी आपको bitmex की वही KYC की प्रोसेस करनी है और प्लस ट्वेंटी फाइव परसेंट के आप लेवरेज फीस के अंदर भी यहाँ पर आ, कह सकते हैं कि BMEX token अगर आपके पास है तो जैसे बाकी सभी एक्सचेंजेस पे होता है वैसे आप फीस में भी डिस्काउंट यहाँ पे पा सकते हैं। तो एक अच्छा airdrop आ रहा है, अगर आप पार्टिसिपेट करना चाहो तो कर सकते हैं। और थोड़ा पुराना एक्सचेंज है तो I think आपको वो सारे फंक्शंस तो नहीं मिलेंगे जो भी नए एक्सचेंजेस पे मिल रहे हैं, क्योंकि कॉइन्स भी कम होंगे सारे चीज़ें। बट अगर आप सिर्फ airdrop के लिए जाना चाहते हो तो KYC कर सकते हैं और वहाँ पे जाके आप कुछ टोकन को ग्रैब यहाँ पे कर पाएंगे जो कि आपको फरवरी के मंथ में यहाँ पे देखने के लिए आपके अकाउंट में मिल जाएंगे। आप दोस्तों वीडियो आप सभी को यहाँ पे पसंद होगी। दोस्तों अगर वीडियो को पसंद तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करेगा। अगर अभी तक आपने चैनल अपने फैमिली या फ्रेंड के साथ शेयर नहीं कराए तो तुरंत जाइए शेयर करें ताकि वो लोग भी क्रिप्टो मार्केट से अपडेटेड यहाँ पर रह सकें। और अगर आप आए फर्स्ट टाइम इस चैनल के ऊपर तो तुरंत जाइए चैनल को सब्सक्राइब करिए, साइड में दिए नोटिफिकेशन बेल को दबा के ऑल के ऊपर क्लिक कर दीजिए ताकि आप मेरे आने वाली सभी वीडियो की इन्फॉर्मेशन प्रॉपर टाइम पर पा सकें। तो मैं मिलता हूँ आपसे अगले कुछ इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ, तब तक के लिए have a great day and bye bye.